Dimple Yadav यहाँ की प्रत्याशी।
नेताजी ने मैनपुरी को पहचान दी। नेताजी का आशीर्वाद हमेशा मेरे साथ रहा है। मैनपुरी की जनता का आशीर्वाद भी समाजवादी पार्टी के साथ रहेगा इस आने वाले चुनाव में।
सारा काम सबकी राय से हुआ है, उसमें शिवपाल सिंह की भी राय है।
नहीं, हम लोग तो पूरी उम्मीद के साथ कहते हैं कि वो बहुत अच्छे वोटों से जीतेगी।
आखिर ऐसा क्या हुआ कि जब Dimple Yadav ने समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव के लिए नामांकन का पर्चा भरा तो उनके चचा Shivpal Yadav की तबीयत ही खराब हो गई। सब लोग इंतजार करते रह गए सैफई में कि शिवपाल जी अब आएंगे तब आएंगे, लेकिन शिवपाल जी को नहीं आना था और आखिरकार वो नहीं आए। अब सब सवाल पूछ रहे हैं कि शिवपाल जी की तबीयत अचानक कैसे बिगड़ गई। Shivpal Yadav लखनऊ में रहे और सब लोग सोच रहे थे कि पूरा परिवार एक साथ दिखेगा। देखिए, राजनीति में क्या होता है ना, ऑप्टिक्स का, तस्वीरों का, वीडियो का बड़ा खेल होता है, बड़ा रोल होता है। ऐसा लग रहा था कि जब मुलायम परिवार की बहू चुनावी मैदान में उतर रही हैं और नामांकन का पर्चा भरेंगी तो पूरा परिवार एक साथ दिखेगा। रामगोपाल यादव, Shivpal Yadav, Akhilesh Yadav, Dimple Yadav और Shivpal Yadav के जो एक भाई हैं राजपाल यादव, वो सब साथ दिखेंगे, साथ में तेज प्रताप यादव और धर्मेंद्र यादव भी। पर ऐसा हो न सका। जितने भी पत्रकार वहां पहुंचे थे उनको जब भी मिलता था किसी से बात करने के लिए, चाहे सामने akhilesh yadav पड़ जाएं या Dimple Yadav या रामगोपाल यादव, सबसे वो एक सवाल ज़रूर पूछते कि आखिर Shivpal Yadav क्यों नहीं आए? क्या परिवार का झगड़ा अभी भी सुलझा नहीं है? क्या इसका नुकसान हो सकता है चुनाव में? नमस्कार, मैं हूं पंकज झा और आप मेरे साथ देख रहे हैं अंदर की बात। आज इसी पर हम बात करेंगे कि आखिर चचा शिवपाल क्यों नहीं आए। और एक मुहावरा भी है और वो बहुत पुराना है, और वो कहते ये हैं कि जब गलतियां होती हैं तो हम उससे सबक लेते हैं, सबक सीख कर हम आगे बढ़ते हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि akhilesh yadav इस बार वो गलतियां नहीं दोहराने वाले हैं जो बीते हुए समय में दोहराकर उन्हें लगातार हार का सामना करना पड़ा। इस बार मामला भी कुछ बहुत पेचीदा हो गया है। कहने को तो Dimple Yadav इस बार चुनाव लड़ रही हैं अपने ससुर के चुनावी मैदान में, यानी मुलायमसिंहयादव के निधन के बाद जो मैनपुरी की सीट खाली हुई है, जहां से वो पांच बार लोकसभा के सांसद रहे। लेकिन ये लड़ाई डिंपल नहीं, नाम उनका है, लेकिन लड़ाई तो लड़ रहे हैं खुद akhilesh yadav। और देखिए कितना फर्क आ गया। उनकी पत्नी जैसे ही चुनावी मैदान में उतरी, पहले तो इसी बात को लेकर बड़ा सस्पेंस बना हुआ था कि वो चुनाव लड़ेंगी या नहीं लड़ेंगी, लेकिन जिस तरीके से बीजेपी ने उनके आसपास चक्रव्यूह रच दिया, आखिरकार Dimple Yadav के नाम पर सहमति बनी और Dimple Yadav ही चुनावी मैदान में उतर गई। आज दो बातें महत्वपूर्ण हुई हैं।
जिसको मैं आपके साथ, जिसे मैं शेयर करना चाहता हूं। दो बातें कही गई, रामगोपाल यादव और Shivpal Yadav, इन दोनों के बीच रिश्ता कैसा है ये यूपी का बच्चा बच्चा जानता है। दोनों में 36 का आंकड़ा है और आज से नहीं सालों पुराना ये रिश्ता है। और उस हालात में भी रामगोपाल यादव ने एक बात बड़ी कह दी जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा शिवपाल को लेकर कि Shivpal Yadav तो दिख नहीं रहे, तो रामगोपाल यादव ने एक बात कही कि Shivpal Yadav से पूछ कर ही Dimple Yadav को चुनावी मैदान में उतारा गया है। ये बात आज तक तो नहीं आई थी। Dimple Yadav के नाम का ऐलान तो 4-5 दिन पहले ही हो गया था, परिवार में ये तय भी हो गया था। ना तो Shivpal Yadav ने कभी ये बात कही, ना akhilesh yadav ने, ना Dimple Yadav ने कही। ये बात अब कही जा रही है जब Shivpal Yadav नहीं पहुंचे मैनपुरी में। इस बात की हम खाल निकालना चाहते हैं। खाल यूं निकालना चाहते हैं, जो मैंने पहले कहा कि akhilesh yadav इस बार वो कोई गलती नहीं दोहराना चाहेंगे जो बीते हुए समय में की और जिसके वजह से उन्हें विधानसभा चुनाव या लोकसभा उपचुनाव में हार हुई है। जरा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। आजमगढ़, जहां से वो खुद लोकसभा के सांसद थे, वहां पर उपचुनाव हुआ। उनके चचेरे भाई धर्मेंद्र यादव वहां से चुनाव लड़े और हार भी गए। अब akhilesh yadav कॉन्फिडेंट थे कि उनके बिना गए ही वहां पर धर्मेंद्र चुनाव जीत जाएंगे, जबकि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री समेत उनकी सरकार के कई मंत्री और कई बड़े बीजेपी के नेताओं ने वहां कैंप कर रखा था आजमगढ़ में कि वहां हर हाल में चुनाव जीतना है। और akhilesh yadav इतने कॉन्फिडेंट थे कि वो गए ही नहीं चुनाव प्रचार करने। इस बार वो ऐसी गलती कोई नहीं कर रहे हैं। इस बार तो नामांकन करने से पहले ही akhilesh yadav दल बल समेत सैफई में उन्होंने डेरा डाल दिया है। सैफई से कुछ ही दूरी पर मैनपुरी संसदीय क्षेत्र भी है और वो खुद akhilesh yadav भी इसी संसदीय क्षेत्र के एक विधानसभा सीट करहल से पहली बार विधायक भी बने हैं। और इसी संसदीय क्षेत्र के एक विधानसभा सीट जसवंत नगर से उनके चचा Shivpal Yadav भी विधायक हैं, वो भी समाजवादी पार्टी के टिकट पर। कहने को उनके पास अपनी राजनीति की दुकान है, दुकान का मतलब उनकी अपनी पार्टी है, प्रगतिशील सोशलिस्ट पार्टी जो उनकी है, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी कहते हैं उसे आप। और जैसा मैंने कहा, रामगोपाल यादव और akhilesh yadav के रिश्ते, रामगोपाल और Shivpal Yadav के रिश्ते किसी तरीके से छिपे नहीं हैं। उसी तरह Shivpal Yadav और akhilesh yadav के जो रिश्ते हैं वो भी किसी से छिपे नहीं हैं। दोनों के बीच में बिल्कुल आमने सामने की लड़ाई है। Shivpal Yadav खुलकर कहते रहे, akhilesh yadav मुस्कुरा मुस्कुरा कर बहुत सारी चीज़ें कह देते हैं। लेकिन जैसा मैं कह रहा हूँ शुरुआत से भले ना डिंपल के नामांकन के समय Shivpal Yadav की तबीयत बिगड़ गई, लेकिन इस बार अखिलेश कोई गलती नहीं करना चाहते। उन्होंने कैंप कर लिया है और अपनी पूरी टीम लगा रखी है। <clears throat> जो चार प्रस्तावक तय किए गए उनमें भी जाति और सामाजिक समीकरण देखकर चीज़ें तय की गई। वो सारे, वो कहते हैं ना कि कील कवच ठीक कर लेना, चुनावी मैदान में उतरने से पहले सारे कील कांटे वो दुरुस्त कर लेना चाहते हैं। जिस लोकसभा सीट पर सबसे ज़्यादा यादव मतदाता हैं उसके बाद शाक्य बिरादरी के हैं। तो उन्होंने क्या किया, आलोक शाक्य को समाजवादी पार्टी का जिलाध्यक्ष भी बना दिया और Dimple Yadav का प्रस्तावक भी बना दिया, ताकि ये दोनों जातियां अगर मिल जाती हैं तो एक बड़ा आधे के करीब का हिस्सा जो है वो उनके साथ हो सकता है। ये अलग बात है कि उस बेल्ट में शाक्य जो हैं वो बीजेपी के अब परंपरागत वोटर बन गए हैं। दूसरी जो गलती वो नहीं करना चाह रहे हैं कि वो ये बताना चाह रहे हैं, चाहे वो akhilesh yadav हों या रामगोपाल यादव, जिन्हें समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और समर्थक प्रोफेसर साहब के नाम से बुलाते हैं। akhilesh yadav ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बात कही वही रामगोपाल यादव ने भी पत्रकारों के सवाल के जवाब में कहा। उन्होंने कहा कि Shivpal Yadav हमारे साथ हैं, मतलब हम साथ साथ हैं, मतलब पूरा मुलायम परिवार साथ साथ है। ये क्यों कहा जा रहा है, ये क्यों बताया जा रहा है, ये मैसेज क्यों दिया जा रहा है? राजनीति में ना मैसेज का बड़ा महत्व होता है। और मैंने कहा ना कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है, ये जो पुरानी कहावत है। 2019 का फिरोजाबाद का लोकसभा चुनाव देख लीजिए, जहां रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय यादव चुनाव लड़ रहे थे समाजवादी पार्टी के टिकट पर, और सामने में चचा Shivpal Yadav चुनाव लड़ने बैठ गए। अब इन दोनों के झगड़े में क्या हुआ कि बिल्ली के भाग से छीका टूट गया और बीच से बीजेपी ने वहां से चुनाव जीत लिया। akhilesh yadav किसी भी सूरत में नहीं चाहते हैं कि यहाँ पर भी वो हालात बने, क्योंकि वो जानते हैं कि उस बेल्ट में जहाँ चुनाव हो रहा है, उपचुनाव हो रहा है, वहाँ Shivpal Yadav की ताकत ठीक-ठाक है, उनके समर्थकों की संख्या है। अगर कहीं से Shivpal Yadav की लंगड़ी लग गई तो फिर Dimple Yadav के लिए चुनाव जीतना मुश्किल हो सकता है। वैसे भी आंकड़े भी कुछ इसी तरफ इशारा करते हैं। अब देखिए ना, 2019 के चुनाव में बीजेपी से प्रेम सिंह शाक्य वहां चुनाव लड़े थे और मुलायम सिंह यादव एसपी बीएसपी अलायंस से, क्योंकि उस वक्त समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गठबंधन था। और जब दोनों का गठबंधन था, इसके बावजूद भी जो जीत का फासला था, यानी वोटों का अंतर हुआ करता था, वो पहले के मुकाबले बहुत कम हो गया था। चौरानवे हजार वोटों से मुलायम सिंह यादव जीते थे प्रेम सिंह शाक्य के मुकाबले। तो खतरे की घंटी तो बज रही है। बीजेपी वहां मजबूत हो रही है। पांच विधानसभा में से दो विधानसभा सीटों पर बीजेपी का कब्जा है। सरकार में होने का एक अलग फायदा होता है। आज जो akhilesh yadav ने क्या कहा, उन्होंने कहा akhilesh yadav ने कि जो लोग मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद श्रद्धांजलि देने आए थे, उसमें हर पार्टी के लोग थे। उन्होंने उन सबसे अपील की कि वो सब समर्थन दे। और ये लड़ाई जो चुनावी लड़ाई, ये मुलायम सिंह यादव के मान सम्मान की है। Dimple Yadav ने भी कहा मैनपुरी की पहचान मुलायम सिंह यादव से, यानी मुलायम सिंह को आगे करके इमोशनल कार्ड खेला जा रहा है कि वोटों में बिखराव नहीं हो। मैं जब ये बात कह रहा हूँ वो इसीलिए कह रहा हूँ कि मुलायम सिंह यादव ने वहाँ पर सिर्फ यादव ही नहीं, उन्होंने पिछड़ों की राजनीति की, सबको एक साथ लेकर चले, उसका फायदा उन्हें हर चुनाव में मिलता रहा। लेकिन बीजेपी जब से यूपी में मजबूत हुई है, उसने गैर यादव पिछड़ों का एक बड़ा सामाजिक समीकरण अपने साथ कर लिया है और जब तक ये समीकरण नहीं टूटेगा तो डिंपल की राह मुश्किल हो सकती है। इसीलिए मैं ये कह रहा हूं कि ठेस लगने से बुद्धि बढ़ती है, तो जो गलतियां akhilesh yadav ने बीते चुनावों में की हैं उनसे सबक सीखते हुए, पहला उन्होंने कैंप कर लिया है, वहीं मैनपुरी में ही रहेंगे, वही वोट मांगेंगे, रणनीति भी देखेंगे, इंतज़ाम भी करेंगे, एक तरीके से वोट वही मांग रहे हैं डिंपल के लिए। डिंपल के लिए भी ये चुनाव बहुत मुश्किल है। उनकी शुरुआत भी जो हुई थी वो कोई अच्छा नहीं रहा था। 2009 का याद करिए, लोकसभा उपचुनाव फिरोजाबाद, फिर फिरोजाबाद आ गया। जैसे फिरोजाबाद में Shivpal Yadav ने लंगड़ी मार दी तो रामगोपाल के बेटे चुनाव हार गए। उस वक्त उपचुनाव हो गया था, Dimple Yadav पहली बार चुनावी मैदान में उतरी, राज बब्बर थे कांग्रेस से और उपचुनाव में हार गई Dimple Yadav. बड़ा श-, मैं उस वक्त था लखनऊ में, मुलायम सिंह यादव से इस बारे में बात हुई थी हार से, वो शॉक्ड थे, मतलब उनको यकीन नहीं हो रहा था कि डिंपल चुनाव हार सकती है, पर यह हुआ। लोगों को ये भी नहीं यकीन हो रहा था कि आजमगढ़ की सीट बीजेपी जीत लेगी, पर यह हुआ। इस बात का एहसास akhilesh yadav को है कि बहुत कठिन चुनाव है और अगर ये चुनाव हार जाते हैं, डिंपल की हार नहीं होगी, akhilesh yadav की ये व्यक्तिगत हार होगी। और इस हार से लेकर के कहते हैं ना कि आपको एक ग्राउंड चाहिए जहां से टेक ऑफ करते हैं। तो जो 2024 की बातें हो रही हैं, बड़े-बड़े नेता जैसे अभी फारूक अब्दुल्ला मिलने गए, नीतीश कुमार उनकी बात करते हैं, तेजस्वी यादव बात करते हैं, ममता बनर्जी, चंद्रशेखर राव मिलते हैं, ये सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा जब आप अपने घर पे ही कमज़ोर हो जाएंगे। तो किस बात की आप राष्ट्रीय राजनीति करेंगे? इसीलिए अखिलेश को पता है कि अगर ये वाला चुनाव गया तो 2024 का चुनाव भी बहुत मुश्किल हो सकता है। हालांकि राजनीति में वक्त बहुत लंबा होता है, कब क्या हो जाए किसी को नहीं पता है। इसीलिए akhilesh yadav ने इस बार क़सम खाई है कि जो बीते समय में उन्होंने गलतियां की, दो बड़ी गलतियां कि वो खुद चुनाव प्रचार में नहीं गए और दूसरी बड़ी गलती कि परिवार साथ नहीं रहने का जो मैसेज गया उसकी वजह से अंततः नुकसान उन्हीं का हुआ। तो इन दोनों गलतियों को सुधार कर इस बार वो चुनावी मैदान में उतरे हैं और इसीलिए उन्हें लग रहा है कि शायद इस बार ये अपना गढ़ वो बचा ले पाएंगे। लेकिन फिर भी जाते जाते जिस तरीके से आज चीज़ हुई, अगर परिवार साथ दिखता तो बात कुछ और होती। लेकिन डिंपल के नामांकन के समय अचानक से Shivpal Yadav के तबीयत खराब हो जाने की खबर आनी, और राजनीति में तबीयत ऐसे नहीं खराब हो जाती। वो लखनऊ में थे, लखनऊ में लोगों से मिल रहे थे, पता नहीं ये आधिकारिक तौर पर बताया जा रहा है तबीयत खराब हो गई है, और इसके भी संदेश होते हैं। अखिलेश को इन सब चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।